बढ़वानी में लोगों की नजरों से दूर एक मेडिटेशन योग पर्यावरन जागरुकता का केंदर बन रही है हम बात कर रहे हैं बढ़वानी के समेप ग्राम बढ़गाओं की सुन्दर पहाडी की इस पहाडी को वीरान देख पर्यावरन के प्रति अपने कर्तवे को देखते हुए बढ़वानी के एडिशनल स्पी ओंकार सिंग कलेश ने हरा बढ़ा करने का भीडा उठा रखा है वे और उनके सहयोगी बढ़वानी शेतर की वीरान पहाड़ियों में हर्याली लाने का बरसक प्रयास कर रहे हैं वहीं नियमित बढ़वानी के ग्राम बढ़गाओं में पहाड़ी पर एक योग के साथ पोदों को पानी देते हैं जो लोगों के लिए भी प्रेणा का इस्त रहान ये प्रयास किसी उपलवदी से कम नहीं है चारों सत्पुडा के पहाड़ियों से घिरे बढ़वानी में कलेश की ये पहल लोगों को एक अच्छा संदेश भी दे रही है उन्होंने ग्राम बढ़गाओं में विरान पहाड़ी पर पेर लगाए हैं और प्रती दिन न प्रयावरेणिय स्वास्त के साथ शारिरिक स्वास्त लाब भी लेते हैं और अपने स्टाफ के साथ ही आमजन को पोदे लगाने वाई योग करने के लिए प्रेडित भी करते हैं कि आप लोगों ने हाँ पर प्लांटेशन किया हुआ है और डेली यहां पर आते हैं पोदे लगाएं क्या कहने चाहिए इस पहाड़ी पर मैं यहां पोस्टिंग पर आया तब से यह गुमने के लिए बहुत अच्छा लाए बहुत पसंद आया पर यह पूरी पाड़ी है छ दो अलग से बर्गत और बिलपत्र के पोदे नहीं पीपल आगी आधी के पोदे लगाये खरीद कर लाया हूं लगाया और प्रतिजिन उसमें में पानी देता हूं तो मेरा प्रण है कि इन पोदों में यहां पोस्टिंग रहते तक बड़ा करके रहूंगा तर मेडिटेशन इसतर क्या लगता आपको यह प्लांटेशन और लोगों वह भी करना चाहिए क्या एक खंदेश देना चाहिए बड़वानी कासपास बहुत सारी पाहडी है जो बिलकुल नंगी है जिन पर कोई भी पेड़ पोधा जंगल नहीं है यह दि इन बड़वानी कासपास की पाहड कर दिया जाए पूरा जंगल प्लांटेशन हो जाए तो बड़वानी में जो अथा गर्मी होती वह मैं मेरे विचार अनुसार मेरे मत का अनुसार बिलकुल ही एक बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छा मौसम रहेगा यहां कि अगली जो सामने आपको पाहड़ी दिख रही कि वहाँ पर बाद में प्लांटेशन कर रहा था गड़े खोद रहा था तो मैं गेती चला रहा था और मेरा ड्राइवर जो गड़े में मिट्टी खते हुए वह हाथ से निकाल रहा था दोनों मेरे डोगी ने देखा और उन्होंने भी न जाने कहां से उन्हों प्रेणे ना मिली अपने हाथों से उन्होंने भी मट्टी निकालने मदद की